हिमाचल प्रदेश को पूरी तरह से कुष्ठ रोग से मुक्ति दिलाने के लिए घर घर विशेष अभियान चलाया जा रहा है। प्रदेश ने वर्ष 2000 में प्रति 10,000 जनसंख्या पर एक से कम की व्यापकता दर को प्राप्त करके पहले ही कुष्ठ रोग को समाप्त कर दिया है। हालाँकि अभी भी प्रदेश में 1 अप्रैल 2021 से 31 जनवरी 2022 तक पाए गए नए कुष्ठ मामलों की कुल संख्या 101 है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत कुष्ठ रोगियों के लिए राष्ट्रीय कुष्ठ उन्मूलन कार्यक्रम चलाया जा रहा है। इसका उद्देश्य 2030 तक देश के हर जिले से हर प्रदेश से कुष्ठ रोग को खत्म करना है। कुल्लू और लाहौल स्पीति जिले में कुष्ठ रोग का कोई मामला सामने नहीं आया है। प्रदेश में सबसे अधिक कुष्ठ रोगियों के उनतीस मामले सोलन जिले से, शिमला से 18, कांगड़ा से 12, चंबा से 9, ऊना से 8, बिलासपुर में 7, मंडी में छह, सिरमौर में पाँच, हमीरपुर में चार और किन्नौर में तीन नए मामले सामने आए हैं। बीते तीन वर्षों में जिन गांवों में कुष्ठ रोग के मामले सामने आए हैं, वहां आशा कार्यकर्ता द्वारा सक्रिय मामले का पता लगाने और नियमित निगरानी गतिविधि संचालित की जा रही है। आशा कार्यकर्ताओं को विकलांगता के साथ या बिना कुष्ठ रोग के नए मामलों का पता लगाने के लिए 250 रुपए प्रति केस दिए जा रहे हैं। हिमाचल प्रदेश में कुष्ठ रोग अब खत्म होने की कगार पर है। आशा कार्यकर्ता द्वारा सक्रिय मामले का पता लगाने और नियमित निगरानी गतिविधि संचालित की जा रही है। ये आगे किसी भी तरह की अक्षमता को रोकने के लिए कुष्ठ मामलों का प्रारंभिक चरण में पता लगाना सुनिश्चित करने के लिए है। आशा कार्यकर्ताओं को विकलांगता के साथ या बिना कुष्ठ रोग के नए मामलों का पता लगाने के लिए रुपए की दर से प्रोत्साहन प्रदान किया जाता है। 250 और 200 प्रति केस आशा वर्कर को प्रदान किए जाते हैं। कुष्ठ रोगियों के संपर्कों का पता भी लगाया जाता है और समुदाय में आगे संचरण को रोकने के लिए मुफ्त उपचार भी प्रदान किया जाता है। हिमाचल प्रदेश के 25 फीसदी कुष्ठ रोग के एक्टिव मामले जिला सोलन में है। इनका इलाज स्वास्थ्य विभाग की ओर से किया जा रहा है। स्वास्थ्य विभाग के सर्वे के अनुसार माइग्रेट जनसंख्या में कुष्ठ रोग की पुष्टि हो रही है। इसका बड़ा कारण लोगों में लापरवाही बरतना है। बाहरी राज्यों से आ रहे लोग अपने शरीर में होने वाली एलर्जी व अन्य चीजों का ध्यान नहीं रख रहे हैं। इसके चलते कुष्ठ रोग के मामले बढ़ते जा रहे हैं। जानकारी के अनुसार प्रदेश में 126 और जिला सोलन में कुष्ठ रोग के 32 एक्टिव मामले हैं। इनमें अधिकतर मामले नालागढ़ में हैं। औद्योगिक क्षेत्रों में पहुंचने वाली माइग्रेट जनसंख्या में मामले अधिक आ रहे हैं। इस रोग का खुलासा तब होता है जब लोग काफी देरी के बाद एलर्जी की समस्या को लेकर अस्पतालों का रुख करते हैं। जांच के बाद लोगों में कुष्ठ रोग की पुष्टि होती है। बीते दिनों भी अभियान के दौरान कुष्ठ रोग मामलों का पता चला है। कुष्ठ रोग के क्या लक्षण होते हैं वो भी आपको बताते हैं।
शरीर में कोई दाग पड़ जाए और उस जगह पर सुनपन आ जाए तो तुरंत चिकित्सक की सलाह लें। हो सकता है कि ये कुष्ठ रोग के लक्षण हों। इसी के साथ नसों का फूलना भी इसका एक कारण हो सकता है। समय पर इसका इलाज ना होने से ये बीमारी गंभीर रूप ले लेती है, जिसके इलाज में लोगों को काफ़ी दिक्कतें पेश आती हैं।